मुस्लिम आरक्षण की नई टेंशन, अजीत की डिमांड से सकते में शिंदे और फडणवीस। मराठा और धनगर आरक्षण का मुद्दा पहले ही राज्य सरकार के गले की हड्डी बना हुआ है। इस बीच उप मुख्यमंत्री ajit pawar द्वारा मुस्लिम आरक्षण की डिमांड उठाए जाने से सीएम एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस सकते में आ गए हैं। उल्लेखनीय है कि राज्य की सरकार में ajit pawar के शामिल होने से शिंदे गुट के विधायकों के साथ बीजेपी के विधायक पहले से ही असहज हैं। डिप्टी सीएम ajit pawar भले ही महायुति में शामिल हुए हैं, परंतु उनकी नज़र अल्पसंख्यक वोटरों को साधने में लगी हुई है। मुस्लिम समाज को भी पाँच प्रतिशत आरक्षण देने की मांग से पहले से ही होती रही है। पिछली एमवीए सरकार में ajit pawar भी डीसीएम थे, उस समय भी मुस्लिम आरक्षण को लेकर निर्णय हुआ था। महायुति में उभरे मतभेद, वित्त मंत्री पद रहेगा या नहीं? भाजपा नेता व केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के मुंबई दौरे के दौरान डीसीएम ajit pawar की मौजूदगी चर्चा में है। इसी बीच अजीत ने बारामती में एक कार्यक्रम में कहा कि हमारी संस्थाएँ मजबूत होनी चाहिए, वे आर्थिक रूप से सक्षम हों। आज मैं कैबिनेट में हूं, मेरे हाथ में वित्त विभाग है, लेकिन मुझे नहीं पता कि यह टिकेगा या नहीं। उनके बयान पर कई नई बहसें शुरू हो गई हैं।